पिछले 83 मंथ से कोई भी लॉस नहीं दिया है। बैंक निफ्टी पूरा उलटफेर हो चुका है। वेल, इस स्ट्रैटेजी में हमने ब्रोकरेज भी डाल ली, टैक्सेस भी डाल लिए, स्लिपेजेस भी डाल ली, इवन then कितना ज्यादा अच्छा रिजल्ट दे रही है ये strategy. Hi everyone, hope everybody is doing good. स्वागत है आप सबका एक और नई वीडियो में, एक और वीडियो जहां हम डिस्कस करने वाले हैं एक बैंक निफ्टी की स्ट्रैटेजी जिसने पिछले 83 मंथ से कोई भी लॉस नहीं दिया है। वेल, बैंक निफ्टी का जैसे हम सबको मालूम ही है कि पूरा उलटफेर हो चुका है, उसकी वीकली एक्सपायरी भी चेंज हो चुकी है, जो पहले थर्सडे को थी अब वो वेडनेसडे को हो चुकी है। बैंक निफ्टी के लॉट साइज भी चेंज हो चुके हैं, जो पहले 25 के थे अब वो 15 को हो चुके हैं। इसलिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि हम सारी की सारी स्ट्रैटेजीज वापस से रिव्यू करें, because obviously थोड़ा सा डेटा तो चेंज होगा ही। सो इसलिए आज मैं बैंक निफ्टी की एक स्ट्रैटेजी डिस्कस करने वाला हूं जिसने पिछले 83 मंथ से कोई भी लॉस नहीं दिया है। सो आप बस वीडियो के एंड तक बने रहिए, डेफिनेटली आपको बहुत ज्यादा मजा आएगा एंड बहुत कुछ सीखने को मिलेगा भी। सो चलिए फिर चलते हैं, बिना कोई टाइम वेस्ट करे फटाफट स्ट्रैटेजी एक बार देख लेते हैं क्या है। उसके बाद फिर मैं आपको बैक टेस्ट डेटा दिखाऊंगा एंड उसके बाद फिर हम डिस्कस करेंगे कि क्या इस स्ट्रैटेजी को एक्चुअली लाइव मार्केट में ट्रेड किया भी जा सकता है या नहीं। सो अब मैं आ चुका हूँ एल्गो टेस्ट के प्लेटफॉर्म पे एंड यहाँ मैं आपको एक बार स्ट्रैटेजीज दिखा देता हूँ क्या रहने वाली है। तो सबसे पहली जो स्ट्रैटेजी हम इसमें देखने वाले हैं, वेल इसमें दो अलग अलग स्ट्रैटेजीज है जिनको हम दोनों को मर्ज करेंगे एंड then फिर हम उसका बैक टेस्ट रिजल्ट देखेंगे। तो अभी हम क्या कर रहे हैं, अभी मैं आपको इंडिविजुअली जो अलग अलग स्ट्रैटेजीज है दोनों उनका क्राइटेरिया बता देता हूँ, then उसके बाद फिर उन दोनों को मर्ज करके हम उसका बैक टेस्ट डेटा भी देखेंगे। सो दोनों ही स्ट्रैटेजी जो है वो हम बैंक निफ्टी में देखने वाले हैं। तो सबसे पहली स्ट्रैटेजी है उसकी एंट्री टाइम है 9:30, एग्जिट टाइम रहने वाला है 3 o'clock and इसमें trail SL to break even रहने वाला है all legs. Well, trail SL to break even का मतलब क्या होता है, बहुत ज्यादा सिंपल है। सो अगर मान लो आपने एग्जैक्टली 9:30 पे बैंक निफ्टी का call and put option 100-100 rupees का सेल किया है। अब यहाँ पे क्या है, अगर स्टॉप लॉस मान लो 20% है, 20% का स्टॉप लॉस है, मतलब 120 रुपीज का stop loss on the call side and 120 rupees का stop loss on the put side. अब फॉर एग्जांपल अगर मार्केट कंटिन्यूसली ऊपर जाती है then obviously आपका जो कॉल ऑप्शन का स्टॉप लॉस है वो हिट हो जाएगा। Then जो पुट ऑप्शन है जिसमें आपकी एंट्री 100 पे थी, आपका स्टॉप लॉस 120 का था। अब आप क्या करेंगे, उस स्टॉप लॉस को जो स्टॉप लॉस 120 का है उसको आप ट्रेल करके ब्रेक इवन पे ले आएंगे जितने का आपने सेल किया है। सो आपने जो पुट ऑप्शन है उसको 100 का सेल किया था तो आप उसका स्टॉप लॉस भी 100 पे लेके आ जाएंगे। अगर एक लेग का स्टॉप लॉस हिट हो जाता है then दूसरे लेग को जितने का आपने सेल किया है उतने पे ही आपको स्टॉप लॉस लेके आना है। वेल, ऐसा जरूरी नहीं है कि 100-100 का ही सेल हो, ये तो बस मैं आपको समझाने के लिए बता रहा हूँ। ऐसा हो सकता है कि कॉल ऑप्शन का प्रीमियम 110 का हो, पुट ऑप्शन का प्रीमियम 95 का हो, तो वो बस एक्सप्लेनेशन के लिए मैंने आपको बताया कि 100-100 का होना चाहिए, ठीक है। तो trail SL to break even price आपको करना है। अब इसमें जो पहला लेग है वो कॉल ऑप्शन का है जिसमें हमने सेल किए 5 लॉट्स। वेल, ये स्ट्रेटजी मैं आपको 5-5 लॉट्स में ही बता रहा हूँ। तो यहाँ पे ये वीकली एक्सपायरी रहने वाली है जिसमें आप out of the money 100 points का सेल करेंगे। स्टॉप लॉस आपका रहने वाला है 15%।
वहीं on the other hand put option में भी आप सेम चीज करने वाले हैं, जहां पे 5 लॉट्स आप सेल करेंगे वीकली एक्सपायरी का, out of the money 100 points and stop loss आपका रहेगा 15%। अब out of the money 100 points का मतलब क्या हुआ? सपोज फॉर एग्जांपल अगर बैंक निफ्टी 42,000 पे चल रही है, एग्जैक्टली अगर बैंक निफ्टी 9:30 पे 42,000 पे चल रही है, then exactly 9:30 पे 42,100 का कॉल ऑप्शन सेल किया जाएगा एंड 41,900 का पुट ऑप्शन सेल किया जाएगा। जिस भी स्ट्राइक प्राइस पे बैंक निफ्टी उस समय चल रही होगी उसका 100 100 पॉइंट्स दूर दूर का call and put option sell किया जाएगा। बहुत सिंपल है ये। एंड स्टॉप लॉस 15% रहने वाला है। वही सेम एग्जांपल में अगर 100 100 रुपीज का आपने call and put option sell किया है, then 115 रुपीज का आपका स्टॉप लॉस होगा कॉल ऑप्शन का एंड 115 का आपका स्टॉप लॉस होगा पुट ऑप्शन का। ये भी मैं वापस बता रहा हूँ कि मैंने एग्जाम्पल ये बताए 100 100 रुपीज के। अगर मान लो फॉर एग्जाम्पल 110 रुपीज का कॉल ऑप्शन है एंड 95 रुपीज का पुट ऑप्शन है, then आपको 15% ऑन 110 रुपीज एंड 15% ऑन 95 रुपीज का स्टॉप लॉस लेना है। सो पहली स्ट्रैटेजी बस इतनी है, बहुत ज्यादा सिंपल स्ट्रैटेजी है जो हम इसमें रन करने वाले हैं। अब चलते हैं एंड एक बार दूसरी स्ट्रैटेजी देख लेते हैं क्या रहने वाली है, जिसमें एंट्री टाइम रहने वाला है 9:55। पहली जो स्ट्रैटेजी थी उसमें हमारा एंट्री टाइम था 9:30, हमारी जो दूसरी स्ट्रैटेजी है उसमें हमारा एंट्री टाइम रहेगा 9:55। एग्जिट टाइम दोनों का ही सेम रहने वाला है 3 o'clock। इसमें भी हम trail SL to break even करने वाले हैं, मतलब अगर एक लेग का स्टॉप लॉस हिट होता है then दूसरे लेग को हम जितने का वो सेल हुआ है उतने पे ही स्टॉप लॉस लेके आ जाएंगे। सो अब इसमें हम कॉल ऑप्शन सेल करेंगे weekly at the money. At the money का मतलब क्या हुआ, अगर फॉर एग्जांपल 9:55 पे एग्जैक्टली बैंक निफ्टी 42,000 पे चल रही है, then 42,000 का ही यहाँ पे call and put option sell करना है आपको। सो ये स्ट्रैटेजी भी हम 5-5 लॉट्स में ही देख रहे हैं एंड पुट ऑप्शन में भी सेम रहने वाला है, जिसमें एट the money का वीकली ऑप्शन आप सेल करेंगे। अब ये जो दूसरी स्ट्रैटेजी है इसमें जो स्टॉप लॉस रहने वाला है वो 30% का रहने वाला है। पहली स्ट्रैटेजी में हमने देखा था स्टॉप लॉस 15% था, इस स्ट्रैटेजी में जो स्टॉप लॉस है वो 30% का रहने वाला है। वेल इसका सिंपल सा लॉजिक है कि क्यों मैंने 30% यहाँ पर रखा है, ताकि आपकी स्ट्रैटेजी को थोड़ा सा रूम मिल जाए। बेसिक जो यहाँ पे मतलब है इस स्ट्रैटेजी का वो यही है कि जो आप 9:30 वाली स्ट्रैटेजी आप देख रहे हैं उसमें हमने 15% रखा है ताकि एक तरफ का हमारा छोटा सा स्टॉप लॉस हिट हो एंड दूसरे लेग का हमें बहुत अच्छा प्रॉफिट मिल जाए। तो 9:30 वाली स्ट्रैटेजी का यही लॉजिक है। एंड जो 9:55 वाली स्ट्रैटेजी है, जो दूसरी स्ट्रैटेजी है, उसका लॉजिक ये है कि अगर मार्केट हल्की सी भी साइडवेज रह जाती है then हमें दोनों साइड से यहाँ पे अच्छा खासा थीटा डीके मिल सकता है एंड इसीलिए हम दूसरी स्ट्रैटेजी में 30% का स्टॉप लॉस रखने वाले हैं। अब इसको मैं पोर्टफोलियो में जाता हूँ एंड इसको मैं दोनों एक साथ रन करके आपको दिखाता हूँ इसका बैक टेस्ट रिजल्ट। सो ये पोर्टफोलियो हम गए हैं 9:30 9:55 में ऑलरेडी इसको डाल चुका हूँ।
पोर्टफोलियो में इसका जो स्टार्ट डेट रहने वाला है वो स्टार्ट डेट 2017 1 जनवरी से रहने वाला है टिल अप टू डेट। इसको रन पोर्टफोलियो कर देता हूँ। एंड गाइस जिसको भी नहीं मालूम, ये एल्गो टेस्ट का प्लेटफॉर्म है। अगर आपने अभी तक लॉग इन नहीं किया then आपको मेरी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ही लिंक मिल जाएगा, उसमें जाके लॉग इन कर सकते हैं। एंड अगर आप मेरे लिंक से लॉग इन करते हैं then आपको कुछ एक्सक्लूसिव बेनिफिट्स भी मिलने वाले हैं, तो उसको जाके आप एक बार देख सकते हैं। सो अब ये डेटा आ चुका है, अभी इसका डेटा देख लेते हैं। Just look at the beauty of this strategy. 2017 से आप देख सकते हैं it is just all green. So ये डेटा देख के तो काफी इमेजिनरी लगता है, बट ये इमेजिनरी नहीं है, यही सच्चाई है कि बहुत ज्यादा अच्छी स्ट्रेटजी है ये एंड ये बहुत अच्छा प्रॉफिट हमें बना के दे रही है। इवन दो बैंक निफ्टी का काफी ज्यादा डेटा चेंज हो चुका है, वीकली एक्सपायरी चेंज हो गई है, लॉट साइज चेंज हो गया है, इवन then ये हमें काफी अच्छा प्रॉफिट दे रहा है। एंड ये जो आप रिजल्ट देख रहे हैं ये बैंक निफ्टी के जो चेंजेस आए हैं उसके बाद के ही हैं, तो इसलिए जो अपडेटेड रिजल्ट है उसके बाद का ही ये रिजल्ट है। तो आप देख सकते हैं काफी ज्यादा इसमें अच्छा प्रॉफिट है 2017 से ही लेके। एंड ये पूरा डेटा है जिसमें ओवरऑल प्रॉफिट आपका 40 लाख के आसपास है एंड नंबर ऑफ ट्रेड्स काफी ज्यादा है 3398, एवरेज प्रॉफिट है 2363, विन परसेंटेज 62, लॉस परसेंटेज 37 एंड और भी सारा डेटा है। बट ये सारा डेटा हम डिस्कस करेंगे, लेकिन उससे पहले जो सबसे ज्यादा जरूरी चीज है वो डालना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, जिसमें तीन चीजें आ जाती हैं। सबसे पहला है ब्रोकरेज, दूसरा है टैक्सेस एंड तीसरा है स्लिपेजेस। ये तीन चीजें आपको डालनी ही पड़ेंगी, अगर आप ये नहीं डाल रहे then वो जो रिजल्ट है वो एकदम प्रैक्टिकल नहीं रहेगा। तो इसलिए मैं ये वाली स्ट्रेटजी में ये सारी चीजें डालने के बाद ही अब डिस्कस करूंगा रिजल्ट, because उससे पहले रिजल्ट अगर डिस्कस करूंगा then वो सिर्फ मेरा और आपका टाइम वेस्ट ही होगा। तो इस स्ट्रेटजी में हम सबसे पहले ब्रोकरेज इंक्लूड कर लेते हैं। वेल ब्रोकरेज अब यहाँ पे मैंने कितनी रखी है, मैंने यहाँ पे 15 रुपीज पर ऑर्डर रखी है। वेल that actually depends कि आप कौन सा ब्रोकर यूज कर रहे हैं, उसके हिसाब से देखा जाएगा। लेकिन अगर आप कोई ऐसा ब्रोकर यूज कर रहे हैं जो 20 रुपए ले रहा है पर ऑर्डर एंड अगर आपको वो ब्रोकरेज ज्यादा लगती है then आप कोई ऐसा ब्रोकर चुन सकते हैं जो सिर्फ 15 रुपीज पर ऑर्डर ले रहा है। एंड ट्रस्ट मी वो 5 रुपए का डिफरेंस बहुत ज्यादा आ जाता है। तो एक बार मैं आपको ये डिफरेंस दिखा देता हूं। अगर मान लो आप 20 रुपए ब्रोकरेज देते हैं, सो ये जो 2,40,000 था अब ये बढ़कर कितना हो चुका है, 3,20,000 हो चुका है। सो अराउंड 80,000 के आसपास ये ब्रोकरेज ही ब्रोकरेज बढ़ चुकी है। इसलिए बहुत ज्यादा जरूरी है कि आप कम से कम ब्रोकरेज दें एंड इसलिए इसको मैं 15 रुपीज कर रहा हूं। लेकिन अगर आप मान लो 20 रुपीज दे रहे हैं then वापस से मैं बताऊंगा कि मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ही लिंक है, उसमें मैंने कुछ अलग अलग ब्रोकर से टाई अप किया है जो आपको 15 रुपीज पर ऑर्डर देने के लिए भी तैयार है। सो आप जाके उस लिंक से लॉग इन कर सकते हैं एंड वो आपको 15 रुपीज पर ऑर्डर भी देने के लिए तैयार है एंड और भी कुछ बेनिफिट्स हैं वो उसमें आप देख सकते हैं। सो ब्रोकरेज हमने 15 रुपीज पर ऑर्डर रख रहे हैं एंड टैक्सेस एंड चार्जेस भी हमें इसमें इंक्लूड करने की जरूरत है। सो इसमें क्या क्या रहने वाला है, इसमें IPFT रहने वाला है, STT, stamp duty, SEBI charges, exchange charges and GST। So total 1,95,000 rupees रहने वाला है जो हमें इंक्लूड करने की जरूरत है।
एंड इसमें स्लिपेजेस भी डालना जरूरी है because practical result के लिए थोड़ा सा स्लिपेजेस भी डालना जरूरी है, तो इसमें 0.5% का मैं स्लिपेजेस भी डाल रहा हूँ। अब ये एक्चुअल रिजल्ट निकल के आया है जो अभी भी प्रॉफिटेबल है। वेल, इस स्ट्रैटेजी में हमने ब्रोकरेज भी डाल ली, टैक्सेस भी डाल लिए, स्लिपेजेस भी डाल ली, इवन then कितना ज्यादा अच्छा रिजल्ट दे रही है ये स्ट्रैटेजी। इसका मतलब स्ट्रैटेजी में काफी ज्यादा दम है। सो यहाँ पे आप देख सकते हैं ओवरऑल प्रॉफिट। अब ये जो डेटा आ रहा है ये एग्जैक्टली प्रैक्टिकल डेटा होने वाला है, जो एग्जैक्टली अगर आप ये स्ट्रैटेजी को लाइव मार्केट में ट्रेड करते हैं सेम यहाँ पे डिट्टो आपको यहाँ पे रिजल्ट आने वाला है, because हमने सारे के सारे चार्जेस इंक्लूड कर लिए। सो अब यहाँ पे अगर आप देखेंगे ओवरऑल प्रॉफिट आपको कितना होने वाला है, 25 लाख रुपीस आपका ओवरऑल प्रॉफिट होने वाला है। नंबर ऑफ ट्रेड्स है आपकी 3398, एवरेज प्रॉफिट है आपका 1478 रुपीस, विन परसेंटेज आपकी कितनी है 57% की विन है एंड लॉस आपकी 42% है। एवरेज प्रॉफिट कितना है 6491, एवरेज लॉस है 5254, max profit 81,000, I am sure ये कोविड के टाइम का ही होगा। Max loss 42,900, I am sure ये भी कोविड के टाइम का ही होगा। मैक्स ड्रॉडाउन अब आपका कितना है, सिर्फ 90,000 रुपीज। गाइस जस्ट इमेजिन कितना कम है max drawdown, which is even less than 10%। So it is pretty good strategy. And duration of max drawdown कितना है, ये जो आपको 90,000 का मैक्स ड्रॉडाउन आया है it is only for a period of 12 days, सिर्फ 12 दिन के लिए ही था ये मैक्स ड्रॉडाउन एंड 12 दिन में मैक्स ड्रॉडाउन आपका पूरा वापस से इरोड हो चुका है। रिटर्न टू मैक्स ड्रॉडाउन आपको कितना मिल रहा है, 4.04 का। रिस्क टू रिवॉर्ड आपका काफी अच्छा है 1.24 का। एक्सपेक्टेंसी आपकी ठीक ठाक है 0.28 की, 0.3 से 0.4 के अगर आसपास है expectancy then it is a good strategy, उसको आप लॉन्ग रन में डेफिनेटली रन कर सकते हैं। मैक्स विन स्ट्रीक आपकी कितनी है, 13 डेज, मतलब 13 दिन लगातार आप इसमें प्रॉफिट करेंगे। एंड मैक्स लूजिंग स्ट्रीक आपकी 7 डेज है। सो गाइज ये अब एक्चुअली प्रैक्टिकल डेटा है जो आपको बताता है कि क्या आप ये स्ट्रैटेजी को लाइव मार्केट में एक्चुअली रन कर सकते हैं या नहीं। वेल, मेरे हिसाब से इसको आप डेफिनेटली रन कर सकते हैं because overall result अगर आप देखेंगे then काफी अच्छा है। आप वापस देख सकते हैं 2,40,000 रुपीज इसमें ब्रोकरेज इंक्लूडेड है, 1,95,000 इसमें टैक्सेस इंक्लूडेड है एंड इसमें 0.5% स्लिपेजेस भी इंक्लूडेड है। ये सब इंक्लूड करने के बावजूद स्ट्रैटेजी आपको बहुत अच्छा प्रॉफिट दे रही है which is around 25 lakh rupees. And जो भी बैंक निफ्टी में अलग अलग चेंजेस आए हैं उन सभी को भी बैंक निफ्टी ने झेल लिया है। सो इसका आप यहाँ पे आप इंडिविजुअल ट्रेड्स भी देख सकते हैं, इंडिविजुअल ट्रेड्स में इंडिविजुअल डे में कितना कितना प्रॉफिट दिया है। सो अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए, ये जो इंडिविजुअल ट्रेड्स हैं इसका अगर आपको पीडीएफ चाहिए then मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ही एक व्हाट्सएप नंबर है, उस व्हाट्सएप नंबर पे आप मुझे जो ये वाली वीडियो है उसको आप मुझे शेयर करिए एंड उसके साथ आप मुझे पूछ सकते हैं कि इस वीडियो का मुझे पीडीएफ चाहिए तो मैं आपको भेज दूंगा। सो मेरी बस एक रिक्वेस्ट है कि आप बस मुझे डायरेक्टली मत बोलिएगा कि मुझे बस पीडीएफ भेज दीजिए, Because ऐसी मैं बहुत सारी वीडियोस बना रहा हूं तो मुझे भी कंफ्यूजन हो जाएगा कि आप एक्चुअली कौन सी वीडियो का पीडीएफ मांग रहे हैं मुझसे। तो इसलिए वो ज्यादा कन्वीनियंट रहेगा कि अगर आपको पीडीएफ चाहिए then आप मुझे व्हाट्सएप पे पहले मुझे आप ये वाली वीडियो सेंड कर दीजिए, then उसके बाद आप मुझे पूछ ले कि हर्षित मुझे ये वाली वीडियो का पीडीएफ चाहिए, then वो मुझे समझ आ जाएगा कि आप कौन सी वीडियो का पीडीएफ मुझसे मांग रहे हैं एंड वही मैं आपको डायरेक्टली सेंड कर दूंगा व्हाट्सएप पे पीडीएफ पे। तो उसमें कोई दिक्कत नहीं है। बट वही है कि अगर आपको चाहिए तो आप मुझे मांग सकते हैं, डेफिनेटली 100% मैं आपको भेज दूंगा, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। सो गाइज यही है स्ट्रैटेजी के बारे में। I hope आपको स्ट्रैटेजी पूरी समझ आ गई हो। Well trust me on this, बहुत ज्यादा अच्छी स्ट्रैटेजी है। सो अब इसमें थोड़ा मार्जिन के बारे में भी डिस्कस कर लेते हैं। ये जो मैंने आपको स्ट्रैटेजी बताई है ये मैंने 5-5 लॉट्स में बताई है। सो एक लॉट में अब 1 लाख रुपए लगता है बैंक निफ्टी में। इसका मतलब अगर आपको ये स्ट्रैटेजी 5-5 लॉट्स में ट्रेड करनी है then आपको मिनिमम 10 लाख रुपीस तो चाहिए ही होंगे अगर आपको ये स्ट्रैटेजी 5-5 लॉट्स में ट्रेड करनी है तो। लेकिन अगर आपका कैपिटल कम है then इसको आप थोड़े कम लॉट से भी ट्रेड कर सकते हैं। बट मेरी हाईली रिकमेंडेशन है कि इसको एटलीस्ट आप 3 लॉट से तो रन करिए ही, 3-3 लॉट से, because अगर 3-3 लॉट से कम में आप इसको ट्रेड करेंगे then आपका आधे से ज्यादा प्रॉफिट आपका ब्रोकरेज और टैक्सेस ही खा जाएगा। तो इसलिए ब्रोकरेज और टैक्सेस से अगर आपको बचना है then at least 3 lot या 3 लॉट से ज्यादा में आप इसको ट्रेड करिए तो ही आपको बहुत ज्यादा इसमें फायदा होने वाला है। एंड इसमें एक और टिप है, अगर आपको जेन्युइनली और ज्यादा इसमें प्रॉफिट करना है then इसमें आप हेजिंग भी कर सकते हैं, जिसमें आप दूर दूर से ऑप्शन बाय कर सकते हैं, जिससे क्या होगा मार्जिन थोड़ा और कम लगेगा, लेकिन उसमें आपको यह भी याद रखना है कि ड्रॉडाउन आपका ज्यादा होगा। लेकिन अगर आप ये स्ट्रैटेजी एकदम प्लेन रन करते हैं जिसमें 10 लाख रुपए लगने वाले हैं, जिसमें आप मैक्स ड्रॉडाउन आप देखेंगे सिर्फ 90,000 रुपीज का है, जो 10% से भी कम है। सो यहाँ पे हमने कोविड का सिनेरियो भी देख लिया, रशिया यूक्रेन का वॉर भी देख लिया, इसराइल पैलेस्टाइन का वॉर भी देख लिया, सारे के सारे वॉर्स के बाद इवन then यहाँ पे स्ट्रैटेजी बहुत ज्यादा अच्छी वर्क कर रही है एंड आपको सिर्फ यहाँ पे 9% का ही ड्रॉडाउन है। Then definitely इसका मतलब डेफिनेटली ये स्ट्रैटेजी रन की जा सकती है। So that's it about this strategy. इस स्ट्रैटेजी के बारे में अगर आपको कोई भी डाउट है then just feel free to ask me anything, I will be more than happy to answer all your queries. आप मुझे इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं अगर आपको कोई भी डाउट है तो, I will be more than happy to answer all your queries. And इसके साथ साथ अगर कोई और दूसरी स्ट्रैटेजी भी है जो आपको लगता है कि बहुत ज्यादा प्रॉफिटेबल है एंड वो हम यूट्यूब पे डिस्कस कर सकते हैं ताकि सभी की मदद हो जाए, तो आप मुझे व्हाट्सएप नंबर पे वो स्ट्रैटेजी शेयर कर सकते हैं। उसके बाद मैं भी वो स्ट्रैटेजी एक बार रन करके देखूंगा, अगर मुझे वो स्ट्रैटेजी प्रॉफिटेबल लगती है then definitely उसको हम यूट्यूब पे डिस्कस कर देंगे ताकि और सभी लोगों की भी हेल्प हो जाए। So that's it about this strategy today. Thank you for listening with lots of patience. Let's meet in the next video then.